हेलो दोस्तों, आज हम आ गए हैं कुछ क्वेश्चंस लेके आए हैं जिनको विद इन सेकेंड में काम करेंगे अपन, क्योंकि औसत के कुछ क्वेश्चंस हैं। इससे पहले एक और वीडियो अपलोड हो चुकी है, उसको देख लें तो आपको बिल्कुल समझ में सही आएगा। तो आज हम जो क्वेश्चंस लेके आए हैं वो एग्जाम में आए आए हैं, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको एक सेकंड में बताना चाहता हूँ इसके क्वेश्चन के आंसर, फिर आपको मैं सॉल्यूशन करके बताऊँगा। सबसे पहले यहाँ पे देखा एक दो तीन चार पाँच छः सात तीन तीन, इसका आएगा फाइव आंसर, <clears throat> ठीक है, विद इन सेकेंड में आता है। एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार, इसका आएगा इक्कीस पॉइंट फाइव, ठीक है, एक दो तीन चार पाँच नौ पचास, इसका आएगा पच्चीस पॉइंट फाइव, ठीक है, पच्चीस नेचुरल पच्चीस तीस तीस पच्चीस नेक्स्ट, इसका आएगा तेरह आंसर। एक दो तीन चार पाँच, पाँच में से दो गई इधर इधर गई तो ये जीरो आ गई, जीरो में सात गई, सात ग्यारह तीन, जिसका भी तेरह आएगा, ठीक है, इसका भी लास्ट वाले का भी तेरह है, ये तेरह है, इसका पच्चीस पॉइंट फाइव है, इसका इक्कीस पॉइंट फाइव है, इसका फाइव है। तो आज हमने ये देखे विद इन सेकेंड में आंसर आ गए, बट आपको ये समझ में नहीं आया होगा ये आ कैसे गए। अब इनको अपन सॉल्यूशन करके देखते हैं तो ऐसे ही आपको आने लगेंगे। जब आप इन ट्रिक्स के द्वारा सीखेंगे, जब मैं बता रहा हूँ उस ट्रिक के द्वारा आप सीखेंगे तो बिल्कुल भी आपको कोई टेंशन नहीं आएगी, आपको बिल्कुल ऐसे ही आएंगे आपके, आपको खुद ही करना आ जाएगा जब सीखेंगे तो। तो सबसे पहले मैं इसको इरेज कर देता हूँ और फिर अपन इसको देखते हैं कि कैसे आए हैं ये क्वेश्चन से इस टाइप से, और ये क्वेश्चन के आंसर कैसे बन रहा है, ठीक है, विद इन सेकेंड में, ठीक है। तो इस वीडियो को शुरू करने से पहले, हम इसका सॉल्यूशन बताने से पहले आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और शेयर करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि हर बच्चे तक ये वीडियो पहुंचना चाहिए, उनको भी पता चलना चाहिए कि इस तरीके से सॉल्यूशंस ट्रिक्स के द्वारा आपका विद इन सेकेंड में हो जाता है, ठीक है। और इस चैनल पर फर्स्ट टाइम है प्लीज़ तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए घंटी वाला, जिससे आपके पास सबसे पहले नोटिफिकेशन पहुंचेगा हमारी वीडियो का, तो आपको सबसे पहले मिलेगी वीडियो देखने के लिए और आपके लिए बहुत बेनिफिट होने वाला है। तो हम इसको देखते हैं, ठीक है। तो इससे पहले मैंने जो वीडियो नहीं देखी है किसी लोगों ने, मैंने इससे पहले एक और वीडियो बनाई है औसत के नाम से, उसको जरूर देख लीजिए क्योंकि जब ही समझ में आएगा जी। यहाँ पे बस मैं आपको ट्रिक बताऊंगा, ट्रिक कैसे काम करती है ये दिखाना चाहता हूँ मैं, ठीक है। तो सबसे पहले क्या काम कर रहा है, इस इस वाले सवाल को चेक करते हैं। Find this average, find this average में क्या बोला है, two three four five six seven eight. तो आपको ध्यान देना है कि बीच वाली वैल्यू को आपको फाइंड करना है। तो इधर की दो कितनी वैल्यू हो रही है और इधर की कितनी वैल्यू है वो अलग अलग निकाल लो। बच्चा कितना, फाइव, तो आंसर हमारा फाइव हो गया, ठीक है। इसको आप सॉल्यूशन से भी करके देखेंगे तो आपको सेम प्रोसेस यही आएगा। आप इसको जोड़ के देखेंगे या इसको इंटू करके देखेंगे तो ही वही आएगा। कितनी वैल्यू है, एक दो तीन चार पाँच छः सात है, तो सात का इंटू फाइव से क्या कितना आ गया, पैंतीस, ठीक है।
कितना आ गया? पैंतीस। तो सात पंजा पैंतीस, तो ये आंसर हो गया अपना। इस तरीके से भी सॉल्यूशन कर सकते हैं आप। इसको जोड़ेंगे ना, आठ सात पंद्रह, पाँच चार तीन दो, सारा आपका फिफ्टी थ्री हो जाएगा। तो इस तरीके से भी जोड़ सकते हैं और आपको इस तरीके से भी सॉल्यूशन निकाल सकते हैं आंसर का, क्योंकि जो आपकी लाइन को इधर देखना है आधे आधे इधर देखना है, जो बीच का पॉइंट बचता है वही आपका एवरेज कहलाता है, ठीक है। तो इसको भी इस तरीके से कर सकते हैं, जैसे बीच का पॉइंट है आपको फाइंड करना है सही तरीके से, तो आप क्या करना है, बीच का पॉइंट निकालना है। जैसे मैंने आपको फाइव निकाला बीच का पॉइंट, और इधर कितनी एक संख्या एक दो तीन चार पाँच छः सात है, सात से मल्टीप्लाई किया मैंने, ठीक है, कितना आ गया पैंतीस आ गया, और पाँच सात आपकी वैल्यू है, फिर सात से मैंने डिवाइड किया, आंसर सही आ रहा है। तो इसे चेक भी कर सकते हैं दो तरीके से ये, ठीक है। तो ये क्लियर समझ में आ गया होगा, कोई दिक्कत नहीं आई होगी, ये बहुत ज़रूरी है सीखना। तो ये क्वेश्चंस का आंसर आपका हो चुका है पहले का, यही आपका सॉल्यूशन था, इतना टाइम नहीं लगता सॉल्यूशन में, ठीक है। अब यहाँ पे दिया है अठारह उन्नीस बीस इक्कीस बाईस तेईस चौबीस पच्चीस, with in find the average, मतलब इसको आपको एक बार में एवरेज निकालना है। तो सबसे पहले अपन को आधी आधी पॉइंट संख्या निकाल लीजिए, यहाँ से एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ वैल्यू है, तो ये हम चार पे गोला कर लेंगे, एक दो तीन चार, ठीक है, बीच का वैल्यू छोड़ देते हैं, एक दो तीन चार। अब यहाँ पे क्या हो गया, चार चार बट की वैल्यू तो कोई बची नहीं बीच में, तो हमने क्या किया, जो वैल्यू बीच में बच रही है वो कहाँ पे आ रही है, इक्कीस और बाईस के बीच में आ रही है। तो आपको ध्यान देना है ट्रिक के अनुसार इक्कीस और बाईस के बीच में आ रही है, तो दोनों के पॉइंट के बीच की वैल्यू क्या हो जाती है, इक्कीस पॉइंट फाइव, ठीक है। तो यही अपना आंसर हो जाता है इस तरीके से। यहाँ पे देखिए आप, हो रहा है, तो इस तरीके से इसको देखना है आपको, और कुछ भी नहीं करना है, आप जोड़ के देखेंगे आंसर यही आएगा आपका प्रॉपर। तो ऐसे देखना है आपको, और यहाँ पे अलग वैल्यू होती तो आंसर वही रहता। तो आपको ये समझ में आ गया, तो इस तरीके से मैंने इसको फाइंड कर लिया, ठीक है। ये सॉल्यूशन हो चुका है इसका, कुछ भी टाइम नहीं लग रहा है, ऐसे आपको देखना है और बस आपका एवरेज फाइंड करना है। अब आता है यहाँ पे लिखा है एक दो तीन चार पाँच छः, कहाँ तक चलना है, पूरा अप टू फिफ्टी तक चलना है। तो ये प्राकृतिक संख्या आ गई, ये आपको पता होना चाहिए। इससे पहले मैंने वीडियो बनाई, उसमें आपको पूरा डिटेल समझ आया प्राकृतिक संख्या में कौन सा फॉर्मूला लगेगा कौन सा नहीं लगेगा। तो आपको इससे पहले ट्रैक करने से पहले उस वीडियो को जरूर देख लीजिए। तो इससे यहाँ पे क्या बनना है, पूरा आपका सॉल्यूशन जा रहा है कितना, फिफ्टी तक जा रहा है सीधे सीधे। तो यहाँ पे अपन देखना चाहेंगे तो सबसे पहले अपन को कुछ नहीं करना है, सिंपल वे में देखना है यहाँ पे सारी चीज़ें। यहाँ पे क्या हो रहा है, जैसे 50 तक जा रहा है ये पॉइंट, तो सबसे पहले नेचुरल संख्या कितनी है, 50 तक है पूरी। तो एन प्लस क्या होता है यहाँ पे, n plus one plus two होता है। तो एन नंबर कितना हो गया हमारा, 50 हो गया, प्लस वन हो गया, अपॉन टू हो गया, कितना हो गया, इक्यावन हो गया, अपॉन टू हो गया। तो आप इक्यावन को जब भी आपको टू से डिवाइड करेंगे तो दो फाइव अपॉन वन, फिर आ जाएगा फाइव दो पंजा दस, दस आ गया, और फिर वन बचेगा पॉइंट टेन फाइव, तो पच्चीस कितना आ गया, पच्चीस पॉइंट फाइव। तो इस तरीके से भी अपन कर सकते हैं इसको सॉल्यूशन।
ठीक है? और एक और ट्रिक मैं आपको बताऊँगा, जी सॉल्यूशन है और ट्रिक कैसे निकालते हैं इसको फाइंड करने के लिए डायरेक्टली, तो वो देख लीजिए आप। जो मैंने सॉल्यूशन निकाला था एक सेकंड में सारे को, तो उसको भी देख लीजिए। सॉल्यूशन समझ में आया? ये आपको नेचुरल संख्या है, आपकी बराबर चलती जा रही है, कहीं रुकी नहीं है, तो उसको क्या करना है, सीधे सीधे आपको N number plus one upon two से करना है। ठीक है, आंसर आपका आ चुका है पच्चीस पॉइंट फाइव। नेक्स्ट क्वेश्चन है ऐसे ही। <clears throat> अब जैसे मैंने आपको अभी दिखाया था यहाँ पे कितना था, वन से लेकर के पचास तक था नेचुरल संख्या। तो आपको ये ध्यान देना चाहिए क्योंकि बीच में जब आ रही है संख्या तो पच्चीस इधर संख्या होंगी और पच्चीस ही इधर संख्या होंगी, तो बीच में पॉइंट आ रहा है कि नहीं, क्योंकि आपकी वैल्यू कितनी आ रही है, बीच वाली संख्या आ रही है, तो कितना हो जाएगा पच्चीस पॉइंट फाइव। तो इसलिए मैंने अप टू वो डायरेक्ट कर दिया था। ट्रिक नहीं समझ आई, जो अभी मैंने मिटाल दिया है क्वेश्चन वो मैंने लिखा था, ये क्वेश्चन इस तरीके से लिखा था, one two three four five four five six seven eight nine, up to कितना लिखा था, फिफ्टी लिखा था। इस तरीके से था कितना, थ्री नंबर का क्वेश्चन। ठीक है, तो इसको क्या कर रहे थे अपन, कहाँ तक निकालना है, फाइंड दिस एवरेज. तो ये अप टू चला जा रहा है पूरा पूरा। अपन ने अभी देखा था N plus one upon two से देखा था, तो ये अपना कितना आ गया था, पच्चीस पॉइंट फाइव हो गया था। ठीक है, यही आया था। अपन विद इन सेकेंड में देखेंगे ट्रिक्स के अनुसार, तो कैसे देखेंगे, सबसे पहले कुछ भी नहीं करना है आपको, क्या करना है, ये वैल्यू देखना है कहाँ तक पचास हो रही है, तो अपन को कहाँ थे एक से लेकर के पच्चीस तक गए। ठीक है, अब मैं यहाँ से पच्चीस से लेकर के इधर की ओर जाऊँगा तो कहाँ से जाऊँगा, छब्बीस से जाऊँगा। ठीक है, तो मेरा कहीं ना कहीं पॉइंट कहाँ पे आ रहा है, इधर पच्चीस पे और छब्बीस पे आ रहा है, तो मेरा आधा पॉइंट इधर जा रहा है, आधा इधर जा रहा है, तो ये पच्चीस और प्लस पच्चीस, तभी तो आपका क्या होता है, पचास होता है। यही तो देख रहे हैं अपन प्लस पॉइंट। ठीक है, तो मेरा कहाँ पे आ रहा है सिग्नल, इसका आ रहा है twenty five and twenty six पे, तो ट्वेंटी सिक्स और ट्वेंटी फाइव के बीच में लाई कर रहा है, तो हमने क्या करना चाहिए, बीच वाला पॉइंट पॉइंट में चला जाता है, तो इधर तो जाएगा नहीं क्योंकि ये इधर वाली संख्या का है, तो हमने कितना लिख दिया इसको, पच्चीस पॉइंट फाइव। ऐसे निकालते हैं ट्रिक्स के अनुसार। और नेचुरल संख्या से निकालेंगे तो पचास प्लस वन करके ये आपका संख्या वाला फॉर्मूला अप्लाई करना है, तो उस तरीके से भी निकल जाएगा। आपको दोनों तरीके आने चाहिए क्योंकि ट्रिक्स जितनी जल्दी आप सॉल्यूशन करते हैं उतना सॉल्यूशन लगाने में आपको टाइम लग जाता है, फिर इसका भाग लगाएंगे तब कहीं सॉल्यूशन करेंगे, भाग में गलती होगी तो दिक्कत आ जाएगी, बट आप इस ट्रिक्स के अनुसार सॉल्यूशन करेंगे तो कहीं दिक्कत नहीं आएगी आपको। ठीक है, समझ में आ गया होगा बिल्कुल क्लियर। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेम प्रोसेस है, ऐसे ही है, शायद आप निकाल सकते हैं इसका, बट मैं इसको करके बता देता हूँ, कोई आपको दिक्कत नहीं आनी चाहिए। वन टू कहाँ तक दिया है, यहाँ से वन टू कितना दिया है, ट्वेंटी फाइव। ठीक है, तो ये भी आपका सेम प्रोसेस है। कैसे चाहेगा, one two three four five six seven Six seven eight nine ten up to कहाँ तक जाएगा? ट्वेंटी फाइव तक। ठीक है? तो ये भी आपकी प्रोसेस कैसी जा रही है? ट्वेंटी फाइव तक जा रही है। कहाँ से? शुरुआत से लेकर के। तो फाइंड दिस एवरेज तो क्या करना है अपन को सबसे पहले इसमें वैल्यू को क्या करना है? सारी चीज़ों को ऐड करना है सबसे पहले। इनको जोड़ते हैं, जोड़ने के बाद क्या करते हैं? वही प्रोसेस रहता है एन प्लस वन। तो हमको यहाँ पे ट्रिक वाला देखना है। पहले तो हमने जो सॉल्यूशन किए थे वो सारे सीख लिए। एन प्लस से करेंगे तो पच्चीस कितना आएगा? पच्चीस प्लस वन अपॉन टू तो ये कितना हो गया? छब्बीस। छब्बीस अपॉन टू कितना आएगा? तेरह। तो n plus one upon two तो ये फॉर्मूला अप्लाई हो रहा है इसमें। बट अपन ये ट्रिक के अनुसार करेंगे तो वो अलग तरीके से करेंगे। कैसे करेंगे? जैसे मैं अभी यहाँ से लेके जाऊँ, पच्चीस है, कितना है? पच्चीस। तो मैं यहाँ से लेके जाऊँगा तो मैं कहीं ना कहीं वैल्यू को अलग कर लूँगा। यहाँ से मैं इधर से वन से लेकर के गया, कहाँ तक? मैंने ट्वेल्व तक ले लिया वैल्यू, ठीक है। ट्वेल्व से जैसे ही मैंने लिया, ठीक है, उसके बाद कितना आता है? तेरह। फिर कितना आता है? चौदह। फिर आता है पंद्रह। पंद्रह के बाद कितना पहुँच जाऊँगा मैं? पच्चीस। इस तरीके से चलेंगे। तो कहीं ना कहीं मेरी वैल्यू होगी वो कहाँ पे लाई करेगी? सीधी सीधी थर्टीन पे लाई करेगी, मतलब तेरह पे वैल्यू पे लाई करेगी। तो ये क्वेश्चन आपका ऑटोमेटिकली सॉल्यूशन हो जाता है आंसर का तेरह, क्योंकि यहाँ से एक से बारह तक, फिर आप चौदह से जब गिनेंगे पच्चीस तक तो बारह ही आएगी संख्या आपकी। तो बीच में बिल्कुल आपका कहीं नहीं कहीं इसको कट नहीं रहा है, बिल्कुल पॉइंट भी नहीं आ रहा है, सीधा सिंपल आ रहा है। आंसर आप चेक कर लीजिए, तेरह ही आ रहा है, तेरह ही आ रहा है। तो ट्रिक्स के अनुसार भी सेम आ रहा है और आपका फॉर्मूले के अनुसार भी सेम आ रहा है क्वेश्चन का आंसर। वन टू कितने का? ट्वेंटी फाइव का। मतलब एक से लेकर के जो प्राकृतिक संख्या नेचुरल नंबर है वो पच्चीस तक कितना आपको <coughs> औसत दे सकती हैं, सॉरी, ठीक है, तो कितना आएगा आपका? तेरह। तो इस तरीके से भी कर सकते हैं। ये मैंने आपके फॉर्मूले के अनुसार बता दिया N plus one upon two से, और ये आपकी ट्रिक्स अनुसार। ट्रिक्स आपका हमेशा गलत नहीं कर सकता, ट्रिक्स आपका फिक्स काम करता है और आपका टाइम भी बचत करता है। आपको कितना टाइम लगा, बट आपको फर्स्ट देखना है एंड बीच वाली वैल्यू देखना है एंड लास्ट देखना है। तो यहाँ पे मैंने देखा वन से ट्वेल्व तक, ट्वेल्व को मैंने बीच में एक छोड़ दिया, उसके बाद ट्वेल्व फिर संख्या कर ली, चौदह से आप पच्चीस तक लेंगे ट्वेल्व भी आएगा, तो इधर भी ट्वेल्व इधर भी ट्वेल्व, ठीक है। तो इस तरीके से आपका ये बन गया और एक जो तेरह नंबर का प्लस है वो बन गया, तो हमारा टोटल कितना हो गया? ट्वेंटी फाइव हो गया पूरा, हो गया कि नहीं हो गया? तो आंसर हमारा कितना आएगा? तेरह। तो इस तरीके से हमने क्या कर लिया, इसका आंसर तेरह हो गया। तो ये भी सॉल्यूशन आपको सही तरीके से समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब चलते हैं क्वेश्चंस, बहुत हार्ड क्वेश्चंस है ये क्वेश्चन आपके हर एग्जाम में पूछा जाता है और ये क्वेश्चंस आया भी है हर जगह, और जो मैंने कराए वो भी आए हैं, बट ये आपका बहुत ही ज़्यादा पूछा गया क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या कह रहा है, सबसे पहले क्वेश्चन को देखिए। यदि x comma x plus two comma x plus four comma x plus six comma x plus eight का औसत कितना है? इलेवन। तो सबसे पहले अपन लिख लेते हैं x comma x plus two comma x plus four comma x plus six comma x plus eight का औसत, औसत मतलब एवरेज, एवरेज कितना है, इलेवन है, ये दे रहा है। अभी अपन को यहाँ तक सॉल्यूशन करना है, पहले इस वाली लाइन को करेंगे सॉल्यूशन, फिर देन नीचे वाली लाइन को करेंगे, तब आपका आंसर सही प्रॉपर आएगा। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच, ठीक है, तो सबसे पहले इसको औसत जो दे रहा है उसका औसत निकाल लो पहले। वो बोला है जो संख्या दी गई है x comma x comma x plus two, x comma x plus four, x plus six, x plus eight, इनका औसत कितना है, इलेवन है। तो औसत निकालेंगे तो दो इधर से निकले आई, दो इधर से निकले आई, बची कौन सी, ये वाली वैल्यू, तो कितनी है, एक्स प्लस फोर, उसका औसत कितना है, इक्वल टू कितना है, इलेवन। तो ये मैंने यहाँ पे इलेवन रख लिया। ये बोल रहा है, क्वेश्चन बोल रहा है पहले से ही। यहाँ क्या बोल रहा है, यदि x comma x plus two, x plus four, x plus six, x plus eight का औसत, तो हमने बीच वाला औसत होता है, ये आपको सिखाया है मैंने अभी, तो ये मैंने निकाल लिया। अब इसको क्या करेंगे, एक्स की वैल्यू निकाल लेंगे। तो यहाँ पे इलेवन माइनस फोर, तो कितना आ जाएगा, एक्स बराबर सेवन आ गया। तो अभी हमारा आंसर नहीं आया, अभी क्या आया, ओनली एक्स की वैल्यू आई है। अब आंसर के लिए हम क्या करेंगे, नेक्स्ट पढ़ेंगे, यदि औसत इलेवन है तो अंतिम तीन अवलोकों का औसत ज्ञात कीजिए। कितना बोला है, अंतिम तीन अवलोकों का, अंतिम तीन अवलोकों को, ये आपकी संख्या दी गई है पूरी। अब तीन अवलोकों कौन कौन से होते हैं वो देख लीजिए। यहाँ पे तीन लास्ट वाले, अंतिम बोला है, लास्ट अंतिम, अंतिम जैसी संख्या आई तो हमारी क्या आ गई, तीन, तीन अवलोकों। तीन अवलोकों कौन कौन सी होती हैं, यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच दिए तो हमने यहाँ पे तीन निकाल ली, एक्स प्लस फोर, ठीक है, comma x plus six comma x plus eight, ये तीन हो गए हमारे, ठीक है। अब इनका औसत फाइंड करना है तब आंसर हमारा कहीं मिलेगा। तो इसका औसत फाइंड करेंगे तो तीन वैल्यू है, एक इधर से निकाल लो, एक इधर से निकाल लो, तो हमारा औसत कितना आ गया, एक्स प्लस सिक्स। बट हमारी एक्स प्लस सिक्स तो कोई औसत होती ही नहीं है, ठीक है। एक्स की वैल्यू आ रही है तो एक्स हमने कहाँ निकाल के रखी है पहले से ही, सेवन आया है हमारा, ठीक है। तो सेवन का मान हम यहाँ पे रख देंगे तो कितना हो जाएगा, ये सेवन प्लस सिक्स, तो इजकल टू में कितना हो जाएगा, तेरह। तो इस तरीके से हमारा ये आंसर आ जाएगा, ठीक है। आंसर को कुछ नहीं है, थोड़ा घुमाया गया है, क्वेश्चन को जितना घुमाया गया है आंसर उतना ही सरल बन गया है। सबसे पहले आपको देखना है, यदि x comma x plus two, x plus four, x plus six, x plus eight का औसत, मतलब जो आपकी वैल्यू दी गई है, ये सारी वैल्यू दी गई है, इनमें से क्या करना है आपको, सबसे पहले औसत निकालना है। तो मैंने सारी संख्या निकली आपकी, उसकी औसत क्या होती है, मैंने आपको इधर कर दिया आधा, आधा इधर कर दिया, बीच का खंड था वो मैंने निकाल लिया। उसका औसत कितना है, इलेवन है। इलेवन का औसत निकाला आपने तो ये आ गया। फिर अपन इलेवन को इधर लेके आए, ठीक है, और ये चार को इधर लेके गए तो ये माइनस में पहुंचेगा, तो जैसे ही अपना सेवन बचेगा एक्स बराबर। अब वो कहता है अंतिम तीन अंकों का अवलोकन, मतलब तीन अंक का औसत और निकालना है। तो लास्ट में तीन अंक कौन से बच रहे हैं, एक दो तीन, अंतिम बोल रहा है, अंतिम मतलब लास्ट में, पहले बोलता तो हम इधर से चलते, अंतिम है तो उधर से चलेंगे, तो एक दो तीन, तो मैंने लिख लिया। देखो x plus four, x plus six, x plus eight. अब बोला है इसका भी क्या निकालना है, औसत निकालना, तो तीनों को मैंने निकाल दिया, एक इधर बना दिया, एक इधर बना दिया, जो बचा एक्स प्लस सिक्स, जो औसत आ गया। अब इसमें ए तो होता नहीं है एक्स प्लस सिक्स के अनुसार, तो हमें क्या करना है, एक वैल्यू फाइंड करना है। तो हमने एक्स कैसे निकाल लिया था, पहले से ही सेवन निकाल लिया था, तो मैंने एक्स की जगह सेवन रखा, प्लस सिक्स पहले से ही था, तो आपका तेरह हो गया, छः सात तेरह होता है। तो ठीक है, तो आज की वीडियो मुझे पता है कि आपको बिल्कुल सही समझ में आ चुका होगा। औसत, औसत के क्वेश्चन से आपके पूछे जाते हैं और ये क्वेश्चन तो आपको मिलेगा ही मिलेगा, जितने मैंने जो पीछे क्वेश्चन कराए हैं वो मिलेंगे। इससे पहले एक और वीडियो बनाई उसको जरूर देख लीजिए, क्योंकि वो आपको नहीं देखना है, देखी नहीं है तो ज़रूर देख लीजिए, वही आपको सॉल्यूशन ये करा सकती है, क्योंकि ये वीडियो आपकी ट्रिक के अनुसार मैंने बनाई है और जितनी फास्ट काम कर रही है वो ट्रिक काम कर रही है। सॉल्यूशन में आपने देखा होगा कितना समय लग रहा है, बहुत सारा समय लग रहा है, तो मैंने सॉल्यूशन भी बताया आपको, ट्रिक भी बताई किस तरीके से करना है। इसका एक चीज़ और हो जाती है, आपको जैसे पता था तो आप कुछ नहीं करते, ये वैल्यू नहीं लिखते, डायरेक्टली भी कर सकते थे इसको। कैसे कर सकते थे, सबसे पहले आपको पता था क्या इतनी वैल्यू दी गई है, वो पूछ रहा है औसत, तो सीधे सीधे अपन को फोर उठाना है क्योंकि बीच वाली संख्या उठाना है, बीच वाली संख्या उठाई, उसमें से सीधे सीधे इलेवन को घटाना है, आपको सात आ गया। आंसर आपके माइंड में फिक्स होना चाहिए। जैसे वो पूछ रहा है अब लास्ट की तीन अवलोकों, तो लास्ट में कौन सी है, तीन, ये वाली है, सिक्स प्लस सिक्स, जो सेवन आ गया आपका, सीधे सीधे आंसर तेरह आ जाता। ऐसे भी कर सकते थे माइंड के अनुसार, जो मैंने किए थे वो माइंड के अनुसार ही किए थे सारे, क्योंकि एक बार में आपकी ट्रिक काम करती है और सॉल्यूशन थोड़ा टाइम लगा था। तो ये वीडियो आपको देखना बहुत ज़रूरी है और पूरी अच्छे से देखना है, ठीक है। तो ये समझ में आ गया होगा। तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, शेयर बहुत ज़रूरी करना है, हर बच्चे तक फैलना चाहिए ये वीडियो, ठीक है। और चैनल पे फर्स्ट टाइम है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, जिससे आने वाला नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले वीडियो प्राप्त हो जाएगी, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही काफ़ी है, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Thank you.